समाजवादी पार्टी की बात करें तो Kanpur के अंदर पार्टी के अंदर रार चल रही है और ये रार शुरू उस समय हुई थी जब यहाँ के संगठन ने या, यानी कि यहाँ की जो कमेटी है उसने एक प्रस्ताव पास किया था कि उसके अनुसार अगर सीसामऊ सीट पर चुनाव होते हैं तो उसके लिए जो टिकट है वो इरफान सोलंकी की पत्नी नसीम सोलंकी को दिया जाए। हालांकि नसीम सोलंकी की जहाँ तक बात है तो उस नाम पर किसी को भी आपत्ति नहीं है, ना ही संगठनों को और ना ही किसी विधायक को। लेकिन विधायकों ने ये ज़रूर कहा था कि ये जो संगठन का प्रस्ताव है इसके बारे में उनको कोई जानकारी नहीं है, बैठक की कोई जानकारी नहीं है। इसी बात को लेकर जिलाध्यक्ष फजल महमूद ने भी कुछ बातें कही हैं। उन बातों पर क्या कहना है विधायक का हसन रूमी का, उनसे बात कर लेते हैं। रूमी जी, अभी अब जिलाध्यक्ष जो आपके हैं फजल महमूद, उन्होंने एक बात को कहा है कि विधायकों को पहले जब बुलाया जाता है तब वो आते नहीं और उसके बाद फिर आप आरोप लगाते हैं। तो ऐसा कैसे कि मतलब आप लोग को बुलाया नहीं जाता तो आप लोग जाते नहीं हैं और फिर आरोप लगाते हैं?
पहली बात तो ये कि हम लोग जनप्रतिनिधि हैं और हम लोग का जनता का हमारे ऊपर इतना दबाव रहता है कि अगर जनता के बीच में हम ना जाएं तो हम सरकार 27 की कैसे बनाने में सहयोग कर पाएंगे। अब आपका दूसरा सवाल जिसमें आपने कहा बुलाया जाता है कि जाते नहीं हैं, बुलाना तो छोड़िए, हमको मालूम भी हो जाता है कि हमारे संगठन की कोई बैठक चल रही जिसमें हमारी आवश्यकता है, तो हमें बुलाने और ना बुलाने का कोई मतलब नहीं, हम खुद चले आते हैं, हमारे साथी विधायक भी चले आते हैं। और इसी तरीके से अभी जो कल की घटना है जिसमें कल वाली बात आई, तो हमारे पास कार्यालय के एक कर्मचारी का फ़ोन आया, उन्होंने कहा कि मासिक बैठक चल रही है, मासिक बैठक है, आप आ जाइएगा। हम लोगों ने हमने कहा कि भाई ठीक है, अगर मेरे पास समय होगा तो ज़रूर आऊँगा, क्योंकि जल भराव बरसात के कारण इतना सख्त है कि जहाँ पर दो दिन पानी बरसा और दस दिन तक भरा रहता है। और तमाम समस्याओं को लेकर जनता के बीच में जाना हमारी ज़रूरत है। आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने भी 27 के चुनाव में कमर कसने की बात कही है। संगठन का काम है कि कार्यकर्ताओं को संगठित करके पार्टी की जो इच्छा है उस पर काम करे, और पार्टी की जो इच्छा है वो 2027 में माननीय मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav जी को बनाने की है। तो हम लोग उनकी इच्छा के अनुरूप काम कर रहे हैं और हम लोगों को जनता ने चुना है, संवैधानिक पद पे बिठाना है, तो हमारी जवाबदेही लोकल स्तर पर जनता के बीच में है और हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व की, जब पार्टी की कोई बात आएगी तो राष्ट्रीय नेतृत्व का जो इशारा होगा, जो निर्देश होगा, उस पर काम करेंगे।
तो इस आरोप को क्या समझा जाए कि उन्होंने जैसे कहा कि बुलाते हैं और आप लोग जाते नहीं हैं और उसके बाद आरोप लगाते हैं कि बुलाया नहीं, तो इसमें क्या सच्चाई है?
नहीं, हमारा हमारा कोई आरोप ही नहीं है। मैंने तो आपसे पूरी बात कह दी, मेरा कोई आरोप नहीं है। संगठन के कोई हम पदाधिकारी नहीं हैं, संगठन की कोई हमारी जवाबदेही नहीं है। संगठन के लिए हमारी, जब हम समझते हैं कि संगठन को हमारी ज़रूरत है तो हम खड़े हैं। उनके बुलाने और ना बुलाने का हम कोई बोले, कोई उनके घर की दावत तो है नहीं कि हम उनके बुलाने का इंतज़ार करेंगे। हमारी पार्टी की रीतियाँ नीतियाँ, पार्टी का निर्देश अगर कोई होगा, प्रदेश कार्यालय से आएगा, तो हम उनके बुलाने का इंतज़ार क्यों करेंगे? तो हम इसलिए कोई हमारा कोई इस तरह का कोई सवाल ही नहीं है कि वो बुलाते हैं नहीं बुलाते। वो बुलाए ना बुलाए, उनके घर का काम नहीं है ये।
उनका ये भी कहना है कि विधायकों को इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि अब की जो चुनाव हुए थे उसमें माइनॉरिटीज़ का वोट कम क्यों मिला। तो क्या ये आप लोगों के ऊपर बात है या आप लोग से पूछना चाहते हैं?
पता नहीं उन्होंने कौन से पैरामीटर पर ये कहा कि माइनॉरिटीज़ का वोट कम क्यों मिला। वो माइनॉरिटीज़ के अध्यक्ष हैं तो वो खुद अपना अपना आकलन करें कि माइनॉरिटीज़ का वोट कम क्यों मिला। और जहाँ तक हमारी विधानसभा है, और हर आदमी अपने अपने विधानसभा का आकलन करता है, मेरा लगातार वोट बढ़ा है और मैं 2022 में 20,000 वोट से जीता था। 2023 में जब नगर निकाय का चुनाव हुआ, मेयर का चुनाव हुआ, तो उसमें हमारी पार्टी के 7 विधानसभा आती हैं, मेरी मात्र जीती। 2024 में जब अभी लोकसभा का चुनाव हुआ तो 43,500 वोट से हमारी विधानसभा जीती। तो लगातार हमारा वोट का परसेंटेज समाज के सब वर्ग में बढ़ रहा है। और रहा सवाल माइनॉरिटीज़ का, तो ये पैरामीटर उनके पास है, तो उनसे कहिए इस पैरामीटर को ब्लैक एंड वाइट करें, बताएं कौन सी विधानसभा में और कहाँ पे माइनॉरिटीज़ का वोट कम हुआ है। माइनॉरिटीज़ का चेहरा देश में, प्रदेश में, हमारे प्रदेश में हमारे नेता आदरणीय Akhilesh Yadav जी हैं। ये सवाल करना हमारे लिए, जिन्होंने उनको अध्यक्ष बनाया है माइनॉरिटी का, तो ये उन्होंने अपने आप पे सवाल कर लिया। और हम माइनॉरिटी के विधायक हैं, अगर हम विधायक बने और लगातार हमारे विधानसभा में ग्राफ बढ़ रहा है तो ये सवाल हमारे ऊपर बनता भी नहीं है। 2022 के बाद 2024 में जब लोकसभा का चुनाव हुआ तो जिस तरीके से हमारे साथी विधायक को जेल में है, उसके प्रति लोगों की संवेदनाएं बढ़ी, लोगों का एक सिंपैथी बढ़ी, उनको जेल में रहते हुए भी उनके मतदाताओं ने 26,000 वोट से उनको जिताया। तो पता नहीं किस पैरामीटर में संगठन ऐसी बातें कर रहा है। संगठन का काम है सारे नाराज़ लोगों को एक साथ बिठाकर, एक कमरे में बिठाकर, चाय पिलाकर, गले मिलवाना, संगठित करना। वो तो संगठन की परिभाषा से ही भटक गए, वो असंगठित कर रहे हैं पार्टी को। पार्टी को 2027 में भारतीय जनता पार्टी की चुनौतियों का सामना करने के लिए ऐसे संगठन के बयानों से हमें लगता है कि पार्टी को इस पे आकलन करना चाहिए, क्योंकि संगठन संगठित करने का एक वो होता ढांचा, वो तो असंगठित कर रहे हैं, वो तो लोगों को बांट रहे हैं, वो तो जो विधायक को गाली बक दे उसको पदाधिकारी बना रहे हैं, जो विधायक को बुरा कह दे उसको पदाधिकारी बना रहे हैं। तो ये तो हमें लगता है कि अच्छा, कुछ लोगों को ये भी लगता है कि विधायकों से लड़ो तो कम से कम पेपरों में छपोगे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में नाम आएगा।
जिसमें वो कम से कम इसमें तो सफल हो ही रहे हैं कि इस बहाने उनको पेपरों में जगह मिल रही है, समाचार पत्रों में जगह मिल रही है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में जगह मिल रही है। तो अपनी जगह के चक्कर में पार्टी को कमज़ोर करने का काम ना करने की रणनीति अपनाएं, संगठन को मजबूत करें। जिस काम के लिए उनको आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के निर्देश पर प्रदेश कार्यालय से पत्र मिला और उनको ज़िले की कमान दी गई, तो उनको कम से कम अपने संगठन को, देखा यह गया कि संगठन जब बुलाता है बैठक में तो उनके पदाधिकारी कम आते हैं। तो जब पदाधिकारियों में आपका संदेश नहीं अच्छा होगा, आपका व्यवहार अच्छा नहीं होगा, तो पदाधिकारी नहीं आएंगे, तो आप वहाँ पे खड़े होकर विधायकों से नोटिस की बात कर लोगे। मुझे नहीं लगता कि आपने संविधान पढ़ा है। विधायकों को नोटिस देने का काम किसी भी चुने हुए जनप्रतिनिधि को नोटिस देने का काम किसी संगठन के पदाधिकारी को नहीं। मुझे बड़ी हंसी आ गई कि जब उन्होंने इस तरह की, मैंने पढ़ा समाचार पत्रों में कि उन्होंने किसी भी बात को लेकर कहा कि विधायकों को नोटिस देंगे। अब ये नोटिस देने की नई नई प्रचलन कहाँ से शुरू हो गई? नोटिस देने का अधिकार विधानसभा अध्यक्ष को होता है, नोटिस देने का अधिकार पार्टी के पैरामीटर में राष्ट्रीय अध्यक्ष को होता है, जिसके हम जिन जिनकी पार्टी के हम विधायक हैं, तो इनको कौन सा अधिकार हो गया? तो मेरा मुझे लगता है कि इन, इनकी पीड़ा कुछ और है। इनको कोई सही डॉक्टर जब इनका आला लगाएगा तब उसका अंदाज़ा उस डॉक्टर को होगा कि इनकी पीड़ा कोई और क्या है, इनकी कुंठा कुछ और है, इनको सही डॉक्टर अभी मिल नहीं पा रहा है। किसी सही डॉक्टर के पास जाएं, अपना इलाज कराएं और अपनी कुंठा का निवारण करें। जिस काम के लिए उनको पार्टी ने लगाया उस काम को करें तो अच्छा रहेगा।
उन्होंने आप लोगों के लिए एक बात और कही है कि आप लोगों ने अभी तक जो कहा है वो नासमझी में कहा है और अब शायद आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
हाँ, बड़े हैं हमसे, उम्र में भी हमसे बड़े होंगे, तो समझा तो सकते हैं। हम लोग ना समझ हैं, अपनी विधानसभा के जनता का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने हम पे विश्वास किया और हमको यहाँ का उम्मीदवार उम्मीदवार बना के और जिताकर अपने पास बिठाया। तो अब ये समझदारी का पैरामीटर जो है, तो हमें लगता है, मैंने बार बार कहा कि इनकी बीमारी कुछ और है और इनका इलाज कुछ और किया जा रहा है, तो उस बीमारी का इनको अभी पता भी नहीं है कि बीमारी मेरी क्या है। तो हमें हम तो यही कहेंगे इनको अल्लाह हिदायत दे और सद्बुद्धि दे, ताकि पार्टी ने जिस लिए इनको संगठन का काम दिया है उसको मजबूत करने का काम करें। उन लोगों को जो विधायकों से नाराज़ हैं उनको विधायकों के साथ बिठा लें, जो आपस में मनमुटाव रखते हैं उनको बिठा लें। पार्टी को 2027 में हम सब हम सबका संकल्प है कि अपने नेता आदरणीय Akhilesh Yadav जी को, जो इस वक्त हमारे जननायक हैं, हम अपने जननायक नेताजी को मुख्यमंत्री बनाने का काम करें। उसमें वो कोई पलीता लगाने का काम ना करें। ऐसा काम करेंगे तो पार्टी को इनके कृत्यों से कोई लाभ नहीं होगा। नुकसान भले नहीं कर पाएँ, क्योंकि नुकसान करने कराने की हैसियत किसी की नहीं है, हमारे नेता को पूरे देश ने जननायक मान लिया है और पीडीए के महानायक बन के जिस तरीके से उन्होंने उत्तर प्रदेश में सैंतीस सीटों को जिताकर और कांग्रेस के सहयोग को देकर कांग्रेस को छः सीटें जिताकर जो प्रदेश में एक नई आवाज़ बुलंद की है, तो हमें लगता है कि इस तरह के कृत्यों से छोटी मोटी अपनी छोटी मोटी चाहतों को पाने के चक्कर में बड़ी बड़े मकसद को ना नुकसान पहुंचाने का काम करें।
तो आप थे हसन रूबी जिनका ये कहना है, और बल्कि एक तरह से उन्होंने जो Kanpur के जिला अध्यक्ष है उनको एक तरह से कहा है कि वो संगठन को मजबूत करने का काम करें, असंगठित करने का काम ना करें। और साथ ही साथ उन्होंने इस बात की भी आशा जताई है कि हम सब मिलकर 27 में कहीं ना कहीं सपा को मजबूत करेंगे। अनुराग अग्रवाल, TV9 Kanpur.